आप देखना शुरू कर चुके हैं my village press. आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे बाबा-ए-कौम मरहूम चौधरी यासीन खां के बारे में। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। बाबा-ए-कौम मरहूम चौधरी यासीन खां की पैदाइश 4 नवंबर सन 1896 को मेवात के गांव रहना में हुई। इनके वालिद का नाम खुदा बख्श था। चौधरी यासीन खां का बचपन गांव साठावाड़ी में गुजरा, जहां पर वली जी आपके प्रेरणा के स्रोत थे। आपको बता दें कि इनके उस्ताद का नाम मुंशी नसीब खां था, जो गांव खेचतान के रहने वाले थे। चौधरी यासीन खां की शुरुआती तालीम नूह के मदरसे में हुई और मैट्रिक पंजाब बोर्ड से की। ग्रेजुएशन की degree Delhi mission college Punjab university से की। पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री की पहली साल अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और दूसरी साल दिल्ली यूनिवर्सिटी से पूरी की। इस सूरज के तलू होते ही मेवात का कोना कोना रोशन हो उठा। चौधरी साहब ने मेवात को एक अलग पहचान दिलाई। यासीन खां सबसे ज्यादा पढ़े लिखे मेव लीडर थे। इन्होंने तालीम को अपने तक महदूद ना रखा, बल्कि मेवात के हर घर में तालीम पहुंचाने की कोशिश की, जिसकी आज कोई दूसरी मिसाल नहीं मिलती। अगर यासीन खां ने मेवात के लिए तालीम की अहमियत को ना समझा होता तो मेवात और मेव कौम इल्म की दौलत से महरूम रह जाती। आज जो पढ़े लिखे मेवात में नजर आते हैं वो हरगिज नजर नहीं आते। जब यासीन खां ने सन 1923 में डिप्टी कमिश्नर मिस्टर ब्रेन से एक हाई स्कूल कायम करने का जिक्र किया और काफी मेहनत के बाद जब ब्रेन में हाई स्कूल की बुनियाद रखी तो लोग चौधरी साहब का मजाक उड़ाने लगे, मगर यासीन खां अपनी धुन के पक्के थे। लगन और कौम के लिए कुछ करने के जज्बे ने आपको कामयाबी दिलाई। दोस्तों, अगर आप यह वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। चौधरी साहब बड़े संजीदा और दीनदार इंसान थे। दुनियादारी से इनको ज्यादा मतलब नहीं था। मेवात की भलाई के लिए उन्होंने अपनी जिंदगी में कभी पैसे को अहमियत नहीं दी। वो चाहते तो बहुत पैसे कमा सकते थे और अपनी पूरी जिंदगी आराम से गुजार सकते थे। चौधरी साहब बड़े खुश मिजाज और नेक नियत वाले इंसान थे। सबसे हंसकर बोलते थे और बड़ी इज्जत से पेश आते थे। वो सलवार कमीज पहनते थे जिसके ऊपर शेरवानी होती थी। आजादी के वक्त तक तुर्की टोपी पहनते थे।
उर्दू और अंग्रेजी जुबान पर इनकी बहुत अच्छी पकड़ थी और लिखाई बहुत ही शानदार थी। मेवात की भलाई के लिए चौधरी यासीन खां ने ऑल इंडिया मेव पंचायत की तामीर की और हर वक्त कौम की खिदमत में हाजिर रहते थे। चौधरी साहब तमाम उम्र इस लीग के सदर रहे। यासीन खां के बाद इनके साहबजादे चौधरी तैय्यब हुसैन ने इस काम की जिम्मेदारी उठाई। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में मेव कौम को पाकिस्तान जाने से रोकने के लिए और इस कौम को दोबारा बसाने के लिए चौधरी यासीन खां ने महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, मौलाना आज़ाद और शेख अब्दुल्ला के पास जाकर इस बहादुर कौम के लिए दरवाजे खटखटाए। महात्मा गांधी जी को मेवात के घासेड़ा गांव में लाने का काम भी चौधरी यासीन खां ने ही किया था, जहां महात्मा गांधी जी ने बहुत बड़े जलसे को अपना भाषण सुनाया और मेव कौम को हिंदुस्तान की रीढ़ की हड्डी कहकर पुकारा था। आइए एक नजर डालते हैं चौधरी यासीन खां के सियासी और सामाजिक सफर पर। चौधरी यासीन खां ने सन 1921 में चौधरी हयात खान की मदद करके बल्लभगढ़ से पंजाब असेंबली इलेक्शन जितवाया था। सन 1926 में चौधरी यासीन खां जमींदार लीग से एमएलए बने और सन उन्नीस सौ बासठ तक एमएलए बने रहे। सन 1923 में ब्रेन मेव हाई स्कूल की तामीर करवाई। सन 1930 में ऑल इंडिया मेव पंचायत तंजीम की तामीर की और ताउम्र उसके सदर रहे। अलवर और भरतपुर आंदोलनों यानी तहरीकों में कामयाबी हासिल की। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में इंडिया पाकिस्तान बंटवारे के वक्त में कौम को पाकिस्तान जाने से रोका था। आज़ादी की जद्दोजहद में कई बार जेल गए और नज़रबंद किए गए। दोस्तों, चौधरी यासीन खां ने मेव कौम और मेवात के लिए अपनी पूरी जिंदगी वक्फ की थी। अपनी जिंदगी का हर लम्हा अपनी कौम के लिए कुर्बान किया और मेव कौम के रहबर बनकर सबसे आगे खड़े रहे। 19 फरवरी सन 1970 में चौधरी यासीन खां इस फानी दुनिया से रुखसत हो गए, जिसकी भरपाई करना बहुत मुश्किल है। पूरी मेव कौम और मेवात उनका हमेशा शुक्रगुजार रहेगा। अल्लाह ताला बाबा-ए-कौम मरहूम चौधरी यासीन खां को जन्नत में आला से आला मुकाम अता फरमाए। तो दोस्तों, ये थी मरहूम चौधरी यासीन खां के बारे में कुछ अहम जानकारी। उम्मीद करते हैं आपको हमारी बताई गई जानकारी खूब पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली शानदार वीडियो में।